हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल फ्रेंड्स कैसे हो आप सब फ्रेंड्स आज जो मैं आपके लिए चीज लए हूँ वो बहुत यमी है और मुझे लगता है आप सबको बहुत पसंद आएगी ये मोसली सबी ने अपने बच्पन में खाई ही होगी मैंने भी खाई है ये टेस्टी होती है ये है कैंडी ये जो मोसली हमाले स्कूल के बाहर मिलती थी ये वो ही कैंडी है और ये बहुत यमी लगती है इसको हम खटी मिठी गोलिया भी बोलते हैं आम भाशा में तो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगे कि किस तरह से हम घर में ही जो अच्छे डं और वैसे यह पाचिन के लिए काफी अच्छी होती है जब भी आप बड़े भी जब भी आप खाना खाएं तो खाने के बाद एक दो गोली इसकी खाएं तो आपके जो पेट है वह भी अच्छा रहता है और आपका जो खाना वह भी असानी से पज़ जाता है तो फ्रेंट्स ब यहां मैंने जीरा लिया है मैंने नॉर्मली जो मसाले में जीरा आता है वही जीरा लिया है इसको थोड़ा सा मैंने भून लिया है तवे पे और देन इसको मिक्सी में पीस लिया है यह फ्रेंट्स हमको एक चमच लेना है देन मैंने यहां इमली का पलप लिया है फ्रेंट्स ऐसे ही याद कर सकते हैं एक चमच जीरा पॉडर दो चमच मैंने लिया है अमचुर का पॉडर और चार चमच मैंने यहां लिये हैं चीनी के बुरादे के और थोड़ा सा नमक और एक चमच मैंने लिया है यहां इमली का पलग आप इसकी जगा निम्बू का रस भी ले सकते हैं तो आपका एक जाम देड़ निम्बू एक चमच निकलाएगा रस उसका वो डाली ची फ्रेंट्स मैं बताते हूं किस तरह से इसको बनाना है सबसे पहले फ्रेंट्स आप एक एम्टी बोल ले उसमें चीनी का पुरादा डाल यहां मैंने इसको चार चमच लिया है जीरा पॉडर अमचूर पॉडर थोड़ा सा नमक लेंगे फ्रेंट्स नमक जादा नहीं डालना और काला नमक ही ले वो जादा तेस्टी लगता है आप चाहें तो वाइट नमक भी ले सकते हैं देन पहले फ्रेंट्स इसको ड्राइफों में हम जोई मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से ताकि बाइंडिंग करने में असानी हो देन फ्रेंट्स इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके वो जो इमली का पलफ है वो डालेंगे और इस मिक्सर को फ्रेंट्स हमने इस तरह से करना है जैसे कि हम आटा गूनते हैं विकोज हम ने बाद में इसकी गोली तियार करनी है तो यह जितना अच्छा आपका जैसे हमारा आटा गूनता है तो फूल्के अच्छे बनते है उसी परकार से अगर हम इसको अच्छी तरह से गून देंगे तो हमारी जो गोली वह आपधी त्यार होंगी झाल झाल देखि फैंस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हो यह स्था और यह त्यूट होता है यह सिर्फी सद्रीन के नहीं देन फ्रेंट्स गोलगोर बनाने के बाद आप क्या करें थोड़ा सा आप जो चीनी का जो पॉडर मैंने त्यार किया था वो रख ले और उसमें आप इसको डिप करते जाएं यह देखे फ्रेंट्स देखे फ्रेंट्स हमने इस तरह से सारी गोलिया जो है वो त्यार कर ली है और मैंने इसको चीनी के पॉडर में लपेट लिया था और इस तरह से यह त्यार हो चुकी है फ्रेंड्स प्लीज एक बार इसको घर में बना के देखना मैं आपको शियोटी से कहती हूँ आपको अपने बच्पन की याद जरूर आएगी और फ्रेंड्स आप इसको जब भी बनाए तो प्लीज मुझे कमेंट के थूँ बताना कि आपके ये गोलें कैसी बनी है और फ्रेंड्स प्लीज अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना साथ में जो बैल आइकन दिया है उसको प्रेस कर देना ताकि आपको आने वाली मेरी सभी वीडियो का नोटिफकेशन मिल सके और फ्रेंड्स एक लाइक बटन तो बनता ही है अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगेगी एक आपके लाइक बटन को दबाने से मुझे तो कुछ नहीं मिलेगा और ना ही आपका कुछ जाएगा बिकोज अगर आप सस्क्राइब करेंगे मेरे चैनल तो वो भी फ्री है अगर आप like का बटन प्रेस करेंगे तो वो भी फ्री है तो please subscribe my channel and friends take care bye